हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? Welcome back to our channel. My name is Priya और आज हम अपने लास्ट लेक्चर के गिब्स फ्री एनर्जी को कंटिन्यू करेंगे। हमने लास्ट लेक्चर में क्या स्टडी करा था? लास्ट लेक्चर में हम स्पॉन्टेनिटी देख रहे थे कि मेरे पास स्पॉन्टेनिटी का क्राइटेरिया क्या होगा। स्पॉन्टेनिटी का मतलब क्या है कि मेरी रिएक्शन होगी या नहीं होगी। तो हमने स्टार्ट करा था एनर्जी से, फिर हम रैंडमनेस यानी एंट्रोपी पर आए थे, फिर हम टोटल एंट्रोपी चेंज पर आए थे और उसके बाद हम आए थे गिब्स फ्री एनर्जी के कंसेप्ट पर, जहां पर हमने सिर्फ सिस्टम की एंट्रोपी को कंसिडर करा था। अब उसमें हमने क्या स्टडी करा था कि अगर मेरे पास गिब्स फ्री एनर्जी का चेंज यानी डेल्टा जी की वैल्यू नेगेटिव आएगी, that means less than zero आएगी, तो मेरी रिएक्शन होगी स्पॉन्टेनियस। और अगर वहीं पर मेरी इस डेल्टा जी की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो यानी पॉजिटिव आई तो रिएक्शन होगी नॉन स्पॉन्टेनियस। तो ये हमने स्टडी करा था। अब हमारे पास स्पॉन्टेनियस और नॉन स्पॉन्टेनियस की रिएक्शन होगी या नहीं होगी, इसके बीच में भी तो एक स्टेट एग्जिस्ट करती है। वो स्टेट क्या होगी? उस स्टेट को हम बोलते हैं equilibrium स्टेट। अब वर्ड equilibrium का क्या मतलब है? देखो, अगर कोई रिएक्शन हो रही है तो उसके अंदर कुछ रिएक्टेंट्स होंगे और कुछ प्रोडक्ट्स होंगे। रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स जब हमारे पास equilibrium स्टेट में हो, मतलब हमारे पास रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स मतलब कुछ रिएक्टेंट्स प्रोडक्ट्स में कन्वर्ट हो चुके हैं। मैं बीच में इस तरीके से इसको एरो को यूज करूंगी। equilibrium के लिए हम ये वाला एरो यूज करते हैं। हमारे रिएक्शन कुछ तो हुई है, रिएक्टेंट्स कुछ प्रोडक्ट्स में कन्वर्ट हुए हैं, लेकिन एक पॉइंट पर जाकर रिएक्शन रुक गई है। मतलब अब यहाँ से इस स्टेप से रिएक्शन फॉरवर्ड भी जा सकती है और बैकवर्ड भी जा सकती है। वो अलग-अलग कंडीशंस पर डिपेंड करेगी और वो कंडीशंस हम फर्दर नेक्स्ट चैप्टर में स्टडी करेंगे, equilibrium वाले चैप्टर में, जिसके अंदर हमें पता लगेगा कि अगर मेरी रिएक्शन equilibrium स्टेज पर है तो अब मैं क्या चेंजेस लेके आऊँ रिएक्शन के अंदर कि वो या तो रिएक्शन फॉरवर्ड शिफ्ट हो या बैकवर्ड शिफ्ट हो। तो मुझे यहाँ से पता लगा कि equilibrium स्टेट का मतलब है कि रिएक्शन फिलहाल कुछ तो हुई है, कंप्लीट नहीं हुई है, कुछ हुई है। अब इसके आगे फर्दर ये आगे भी जा सकती है और पीछे भी आ सकती है। बिल्कुल करेक्ट। तो जब हम equilibrium की बात करते हैं तो इसका मतलब है कि फिलहाल यहाँ ना तो स्पॉन्टेनिटी की बात करें हम, ना नॉन स्पॉन्टेनिटी की बात करें, मतलब ना तो रिएक्शन स्पॉन्टेनियस है ना नॉन स्पॉन्टेनियस है, वो तो बीच में रुकी हुई है, क्योंकि हम इसको ऐसे भी नहीं कह सकते कि कंप्लीट हो गई है, ना ही इसको ऐसे कह सकते कि रिएक्शन हुई नहीं है, हुई भी है रिएक्शन और कंप्लीट भी नहीं हुई है। अगर ये चल ही रही होता, इसका प्रोसेस चल ही रहा होता, फॉरवर्ड में प्रोडक्ट्स बन ही रहे होते, तब हम बोलते स्पॉन्टेनियस है, बट प्रोडक्ट की फॉर्मेशन तो फिलहाल रुकी हुई है, स्टेबल रिएक्शन है ये। That means this reaction is neither spontaneous nor non spontaneous. तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि यहाँ पर मेरे पास delta G is zero. Delta G zero means यहाँ पर मेरे पास Gibbs free energy change for reaction यानी डेल्टा जी आर यहाँ पर मेरे पास क्या होगा? जीरो।
अब इसके अंदर जैसे फॉर एग्जांपल जब भी हम कभी भी equilibrium की बात करेंगे ना, तो आपको एक चीज का ध्यान रखना है, आपको ध्यान देना है कि आप equilibrium कांस्टेंट की बात करो। Equilibrium कांस्टेंट कैसा है हमारे पास, वो क्या है हमारे पास, देखो इन सारे क्वेश्चंस का आंसर आपको नेक्स्ट चैप्टर में मिल जाएगा। आप बस इस चीज का ध्यान रखो कि जब भी आप equilibrium रिएक्शन को स्टडी करोगे ना, तब आपको equilibrium कांस्टेंट के बारे में पता होना चाहिए। अब equilibrium कांस्टेंट क्या होता है? Equilibrium कांस्टेंट को हम के से रिप्रेजेंट करते हैं और ये हमारा products raise to power their coefficients divided by reactants raise to power their coefficients के इक्वल होता है, यानी एक तरीके से प्रोडक्ट बाय रिएक्टेंट्स की रेशियो होती है। बिल्कुल करेक्ट। अब इसके अंदर ना हमारे पास अलग-अलग केसेस हो सकते हैं कि या तो मेरे पास के की वैल्यू ग्रेटर देन 1 हो या के की वैल्यू मेरी लेस देन 1 हो। और हमें पता है कि ग्रेटर देन 1 तब आता है जब मेरे पास न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से बड़ा हो। जब मेरे पास न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से बड़ा होगा दैट मीन्स मेरे पास प्रोडक्ट्स ज्यादा होंगे एज कंपेयर टू रिएक्टेंट्स। तो इसका मतलब है कि जब मेरे पास के की वैल्यू 1 होगी तो प्रोडक्ट ज्यादा फॉर्म हो रहे होंगे। लेकिन जब हम के की वैल्यू लेस देन 1 बोलेंगे तो उसका मतलब है कि फिलहाल मेरा denominator is greater than numerator, और डिनोमिनेटर में क्या है मेरे पास, रिएक्टेंट्स। तो यहाँ पर मेरे products is less than reactants. तो जब आपकी के की वैल्यू ग्रेटर देन 1 होगी तब आपके पास क्या होगा, प्रोडक्ट ज्यादा फॉर्म होंगे, और जब आपकी के की वैल्यू लेस देन 1 होगी तब आपके प्रोडक्ट्स कम फॉर्म होंगे। अब ये equilibrium कांस्टेंट हम कैलकुलेट कैसे करेंगे ये भी तो आना चाहिए ना। देखो जैसे फॉर एग्जांपल हमने एक रिएक्शन ले ली, general reaction, A plus B reactants है, ये कन्वर्ट हो रहे हैं सी प्लस डी में, करेक्ट। फिलहाल इनके कॉफिशिएंट्स हमने 1 1 ले लिए, लेट्स कंसिडर कि यहाँ पर मैंने एक एक मैंने कॉफिशिएंट एक्स ले लिया और इसका मैंने वाई ले लिया, बाकी ए और सी के कॉफिशिएंट्स 1 1 है। जैसे एक्स मोल वाई मोल जो हम वही कंसिडर कर रहे हैं, बस एक्स वाई में कंसिडर कर रहे हैं। तो इसका equilibrium कांस्टेंट क्या होगा, देखो इसमें equilibrium कांस्टेंट के लिए हमारे पास जब आपको कुछ ना गिवन होना तब आप equilibrium कांस्टेंट उसकी कंसंट्रेशन पर निकालो। कंसंट्रेशन पर कैसे कि concentration of products divided by concentration of reactants. तो मेरे पास प्रोडक्ट्स में क्या क्या है, सी और डी, तो सी की कंसंट्रेशन मल्टीप्लाई डी की concentration raise to power their coefficients. अब सी के पास तो नंबर ऑफ वन मोल्स 1 ही है, तो यहाँ पर तो मेरे पास पावर क्या होगी 1, और डी के पास पावर क्या होगी वाई, क्योंकि इसका कॉफिशिएंट वाई है, इसके मोल्स वाई है, डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ मतलब रिएक्टेंट्स की कंसंट्रेशन। रिएक्टेंट्स मेरे पास क्या है, ए एंड बी, तो ए की कंसंट्रेशन, इसके पास नंबर ऑफ मोल्स 1 है, और बी की कंसंट्रेशन, इसके पास नंबर ऑफ मोल्स एक्स है। तो मेरे पास के की वैल्यू क्या आई, के की वैल्यू आएगी आपके पास सी की कंसंट्रेशन इंटू डी की concentration raise to power y divided by A की कंसंट्रेशन इंटू बी की concentration raise to power x. तो ऐसे हम निकालते हैं equilibrium कांस्टेंट को।
अब हमने यहाँ ये तो देख लिया कि equilibrium कांस्टेंट क्या है और गिब्स फ्री एनर्जी क्या होती है, पर अगर हम गिब्स फ्री एनर्जी की बात equilibrium रिएक्शन पे कर रहे हैं तो इसका मतलब है कि मुझे गिब्स फ्री एनर्जी और equilibrium कांस्टेंट इनके बीच में कोई रिलेशन एस्टैब्लिश करना पड़ेगा। कुछ ना कुछ तो हमें आइडिया होना चाहिए ना जिससे हम इनको रिलेट कर सके। तो इनको रिलेट करने के लिए हमारे पास आती है एक नई टर्म जिसे हम बोलते हैं स्टैंडर्ड गिब्स फ्री एनर्जी। वैसे एक्चुअल में ये टर्म नई नहीं है क्योंकि हमने लास्ट अभी एंथैल्पी के अंदर स्टैंडर्ड एंथैल्पी पढ़ी थी ना। स्टैंडर्ड का क्या मतलब होता है कि हमारे पास हमारे जो रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स हैं वो अपने स्टैंडर्ड स्टेट में, यानी कि जैसे फॉर एग्जांपल आपने कार्बन कंसिडर करा तो कार्बन आप स्टैंडर्ड स्टेट में कैसे लोगे, carbon solid in graphite form. और ऐसे अगर आपने ऑक्सीजन कंसिडर करा तो ऑक्सीजन आप लोगे O two in gaseous form. तो ये हमारे स्टैंडर्ड स्टेट्स हैं। तो जब हमारे पास ये रिएक्टेंट स्टैंडर्ड स्टेट में होंगे और वो रिएक्शन equilibrium पर होगी तो उस टाइम पर हमारी जो गिब्स फ्री एनर्जी होगी हम बोलेंगे standard Gibbs free energy for reaction. तो बस अब हमें ये स्टैंडर्ड गिब्स फ्री एनर्जी और equilibrium कांस्टेंट इन दोनों को आपस में रिलेट करना है। तो चलो देखते हैं इनको हम रिलेट कैसे करेंगे।
तो हमने क्या देखा था कि हमारे पास रिएक्शन थी ए प्लस बी जो मेरे पास बन रहा था C plus D, further A plus B reactant C plus D products में कन्वर्ट हो रहे थे, और इसके लिए ओवरऑल जो डेल्टा जी रिएक्शन थी that is equal to zero. तो ये जो डेल्टा जी रिएक्शन है ये इक्वल किसके है, मतलब कुछ ना कुछ तो हमारे पास सिस्टम में एनर्जी होगी, ऐसा तो नहीं है ना कि सिस्टम की एनर्जी जीरो है। हाँ, हमारे पास ओवरऑल एनर्जी जीरो है, बट वो ओवरऑल एनर्जी जीरो भी तो किसी फैक्टर को यूज करके ही आई होगी, क्योंकि सिस्टम के अंदर रिएक्शन तो हुई है, मतलब कुछ ना कुछ चेंज तो हुआ था सिस्टम के अंदर, तभी तो equilibrium मेंटेन हुआ है, कुछ ना कुछ अमाउंट रिएक्टेंट का प्रोडक्ट में कन्वर्ट तो हुआ है। अब ये जो कन्वर्जन हुई है इस टाइम पर जो चेंज आया है रिएक्शन का, वो चेंज जो है ना ओवरऑल गिब्स फ्री एनर्जी में जीरो चेंज लेके आ रहा है। तो दैट मीन्स यहाँ पर कुछ तो वैल्यू है, तो वो वैल्यू क्या होगी हमारी, तो यहाँ पर आपके पास जो डेल्टा जी रिएक्शन होगी that is Gibbs free energy of reaction is equal to delta G reaction naught plus R T L N K. अब ये तो हम equilibrium कांस्टेंट से वैल्यू लेकर आ रहे हैं, और जो हमारी ये वैल्यू है ये है हमारे पास Gibbs free energy of reaction at standard state, यानी अब यहाँ पर आप स्टैंडर्ड स्टेट पर गिब्स फ्री एनर्जी को लेकर आ रहे हो। तो standard state of Gibbs free energy plus equilibrium constant से हमारे पास जो एनर्जी आई है, इन दोनों के हमारे पास सम से Gibbs free energy of reaction आता है। और हमें पता है कि Gibbs free energy of reaction क्या है, zero. That means delta G naught of reaction plus R T L N K is equal to zero. अब इसके अंदर हमें पता है के किसके इक्वल है, equilibrium कांस्टेंट के। आर क्या है हमारे पास, गैस कांस्टेंट, और टी क्या है, टेम्परेचर। आर क्या है हमारे पास, गैस कांस्टेंट, टी क्या है हमारे पास, टेम्परेचर, और के क्या है हमारे पास, equilibrium कांस्टेंट।
तो ये हमारे पास एक इक्वेशन आती है जो कि हमें equilibrium पे गिब्स फ्री एनर्जी का रिलेशन दे रही है। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, यहाँ से हम रिलेशन कैलकुलेट करेंगे डेल्टा जी नॉट यानी स्टैंडर्ड स्टेट पर Gibbs free energy of reaction को एल एन के यानी हम लोग equilibrium कांस्टेंट के साथ रिलेट करेंगे। हमारे पास यहाँ से क्या रिलेशन आएगा, delta G naught of reaction is equal to negative of R T L N K. और जब हम एल एन को लॉग की फॉर्म में लिखते हैं तो कैसे लिखते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपके पास एल एन एक्स है तो इसकी वैल्यू क्या लिखोगे आप, two point three naught three log x. तो बस यहाँ पर आपको यही यूज करना है। तो यहाँ से आपके पास delta G naught of reaction क्या आएगा, minus two point three naught three R T log K. और ये के क्या है आपके पास, equilibrium कांस्टेंट। तो आपको याद रखना है कि अगर आपको के की वैल्यू गिवन नहीं है रिएक्शन में और रिएक्शन equilibrium पर है और आपको यहाँ पर इनके कंसंट्रेशंस गिवन है, जो हम के में यूज कर रहे थे ना C into D by A into B, वो हम सी और डी, ए और बी की कंसंट्रेशंस यूज कर रहे हैं, equilibrium कंसंट्रेशंस। तो यहाँ पर आप उसे कैलकुलेट कर सकते हो उसको यूज करके। जैसे हम एक क्वेश्चन को देखते हैं, एक क्वेश्चन करके देखते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपको एक हाइपोथेटिकल क्वेश्चन दे दिया, यही हम देख रहे हैं, और इसके अंदर आपको equilibrium पे एट equilibrium ए की कंसंट्रेशन, बी की कंसंट्रेशन, सी की कंसंट्रेशन और डी की कंसंट्रेशन गिवन है। आपको ए की कंसंट्रेशन दे रखी है एक्स, बी की दे रखी है वाई, सी की दे रखी है जेड और डी की दे रखी है आपको लेट से डब्ल्यू। ये आपको कंसंट्रेशन गिवन है और आपको overall delta G naught of reaction calculate करना है। तो आप इसको कैलकुलेट कैसे करोगे? टेम्परेचर भी आपको कुछ गिवन है, लेट से आपको टी टेम्परेचर गिवन है। तो यहाँ पर आपके पास delta G naught of reaction और लॉग के फॉर्म जो के के equilibrium कांस्टेंट है उसके बीच में रिलेशन क्या है, minus two point three naught three R T log K. अब यहाँ पर आपको पहले के की वैल्यू कैलकुलेट करनी पड़ेगी। तो के की वैल्यू क्या आएगी हमारे पास, के की वैल्यू आएगी, अगर ये हमारी इक्वेशन है तो इसके corresponding C into D by A into B हमारे पास के की वैल्यू होगी, concentration of C into concentration of D by concentration of A into concentration of B. तो ये हमारे पास कैसे कैलकुलेट होके आएगी, सी की कंसंट्रेशन कितनी है हमारे पास Z इंटू डी की कंसंट्रेशन कितनी है W डिवाइडेड बाय ए और बी की कंसंट्रेशन एक्स इंटू वाई। यहाँ से आपके पास जो भी वैल्यू आएगी उस वैल्यू को आप इसमें पुट करोगे और यहाँ से delta G naught of reaction calculate कर लोगे। तो जब आपको के की वैल्यू गिवन नहीं है equilibrium रिएक्शन के लिए और equilibrium कंसंट्रेशंस गिवन है तो कंफ्यूज नहीं होना कि के की तो वैल्यू ही नहीं गिवन। अब हम इस equilibrium में गिब्स फ्री एनर्जी कैसे कैलकुलेट करेंगे, उसको कैलकुलेट करने के लिए पहले आपको कांस्टेंट कैलकुलेट करना है, वो आप इन equilibrium कंसंट्रेशंस को यूज करके कैलकुलेट करोगे और उसके बाद फिर फर्दर आप उससे डेल्टा जी निकाल सकते हो। तो हमें यहाँ पर डेल्टा जी नॉट और equilibrium कांस्टेंट के बीच में एक रिलेशन मिल गया।
और हमें पता है कि डेल्टा जी किसके इक्वल होता है, delta H minus T delta S. और यहाँ हम बात कर रहे हैं स्टैंडर्ड स्टेट की। अगर हम स्टैंडर्ड स्टेट की बात कर रहे हैं दैट मीन्स मैं गिब्स फ्री एनर्जी की इक्वेशन को भी स्टैंडर्ड स्टेट में लिख सकती हूँ। तो गिब्स फ्री की, गिब्स फ्री एनर्जी की इक्वेशन स्टैंडर्ड स्टेट में किसके इक्वल होगी, delta G naught is equals to delta H naught minus T delta S naught. ये स्टैंडर्ड स्टेट की इक्वेशन होगी। अगर हम गिब्स फ्री एनर्जी को स्टैंडर्ड स्टेट में ले रहे हैं तो एंथैल्पी को भी स्टैंडर्ड स्टेट में लेंगे और एंट्रोपी को भी स्टैंडर्ड स्टेट में लेंगे। तो बस अगर मैं यहाँ पर delta G naught of reaction लिख के इसको रिलेट कर सकती हूँ तो ये पूरी इक्वेशन को भी तो रिलेट कर सकती हूँ। तो मेरे पास क्या रिलेशन आएगा फिर? हमने क्या देखा था पीछे, हमने देखा था कि delta G naught is equals to delta H naught minus T delta S naught. और हमारे पास जो delta G naught of reaction की हमारे पास रिलेशन था लॉ के के साथ, वो है हमारे पास minus two point three naught three R T log K. तो बस हमें क्या करना है, अब ये जो हमने इक्वेशन निकाली है इसको यहाँ पर पुट करना है। हमारे पास वैल्यू आएगी delta H naught minus T delta S naught is equal to minus two point three naught three R T log K. ये हमारे पास एक और इक्वेशन आ गई, एक और रिलेशन आ गया। तो यहाँ से आपको पता लगा कि हमारे पास अगर रिएक्शन equilibrium पे है, यानी अब हम क्या स्टडी कर रहे हैं, Gibbs free energy change at equilibrium. तो जब भी रिएक्शन equilibrium पर होगी तो उस टाइम पर हमें ध्यान रखना है कि equilibrium आ गया तो equilibrium कांस्टेंट आएगा। और अगर आपको गिब्स फ्री एनर्जी कैलकुलेट करने के लिए बोला है तो आप इस रिलेशन को यूज करोगे। और अगर आपको गिब्स फ्री एनर्जी की एंथैल्पी और एंट्रोपी यानी रिएक्शन की एंथैल्पी और एंट्रोपी गिवन है और आपको equilibrium कांस्टेंट कैलकुलेट करने के लिए बोल दिया तो आप यहाँ पर इन वैल्यूज को पुट करके equilibrium कांस्टेंट की वैल्यू निकाल सकते हो। अब हमने रिलेशन तो देख लिया, हम अगर रिएक्शन की बात कर रहे हैं तो हमारे पास जो रिएक्शंस हम करते हैं वो दो टाइप की रिएक्शंस होती हैं, एंडोथर्मिक एंड एक्सोथर्मिक। अगर हम एंडोथर्मिक रिएक्शंस की बात करेंगे दैट मींस मेरे पास जो एंथैल्पी चेंज है वुड बी पॉजिटिव, और अगर हम एक्सोथर्मिक की बात करेंगे तो डेल्टा एच की वैल्यू क्या आएगी, नेगेटिव। तो जब हमारे पास डेल्टा एच की वैल्यू पॉजिटिव है, लेट से अभी फिलहाल हम सिर्फ डेल्टा एच को कंसिडर कर रहे हैं, डेल्टा एच की वैल्यू लो है, अगर मेरे पास डेल्टा एच की वैल्यू पॉजिटिव है और बहुत बड़ी वैल्यू है, लार्ज वैल्यू है, large enough to dominate T delta S, यानी कि डेल्टा एच की वैल्यू टी डेल्टा एस से बड़ी है। तो हमारे पास डेल्टा जी की वैल्यू क्या है, delta H minus T delta S. यहाँ पर आप देखो एंट्रो, हम लोग स्टैंडर्ड स्टेट की बात कर रहे हैं क्योंकि equilibrium में ना तो स्टैंडर्ड स्टेट की ही बात करेंगे हम। तो अगर मेरे पास डेल्टा एच की वैल्यू पॉजिटिव है and it is greater than T delta S, तो इसका मतलब है कि ये तो पार्ट नेग्लेक्ट हो जाएगा क्योंकि ये काफ़ी छोटा है as compare to delta H. और अगर नेग्लेक्ट नहीं भी होगा तो इन दोनों से मेरे पास रिजल्टेंट तो पॉजिटिव ही आएगा ना। दैट मीन्स मेरे पास डेल्टा जी की वैल्यू यहाँ से पॉजिटिव आ रही है। अगर डेल्टा जी की वैल्यू पॉजिटिव आ रही है और हमने ये पूरा रिलेशन देखा था, अगर इसकी वैल्यू पॉजिटिव है तो इस पूरी टर्म की वैल्यू भी तो पॉजिटिव आएगी। That means minus two point three nought three R T log K की वैल्यू क्या आएगी, पॉजिटिव। और ये वैल्यू पॉजिटिव कैसे आ सकती है, क्योंकि आपने यहाँ नेगेटिव यूज़ करा है। तो इसका मतलब है कि अगर ये नेगेटिव यूज़ करा है तो ये लॉग वाली टर्म की वैल्यू जब आपकी नेगेटिव में आएगी तभी आपके पास ये ओवरऑल इक्वेशन पॉजिटिव बनेगी। और लॉग की वैल्यू हमारी नेगेटिव में कब आएगी, लॉग की वैल्यू नेगेटिव में तब आएगी जब आपकी के की वैल्यू लेस देन वन होगी, क्योंकि जब भी हम लॉग जीरो पॉइंट समथिंग की बात करते हैं ना तो उसमें हमेशा नेगेटिव वैल्यूज आती है। अब यहाँ से हमें पता लगा कि के की वैल्यू लेस देन वन है और हमें पता है कि के किसके इक्वल होता है, प्रोडक्ट्स बाय रिएक्टेंट्स। अगर के की वैल्यू लेस देन वन हुई दैट मीन्स आपके पास प्रोडक्ट्स की वैल्यू कैसी है, it is less than reactants, क्योंकि हमने पीछे ही स्टडी करा था कि अगर मेरे पास के की वैल्यू लो आती है, लेस देन वन आती है, उसका मतलब है कि आपके प्रोडक्ट्स कम बन रहे हैं। दिस मीन्स दैट आपकी जो रिएक्शन है वो स्पॉन्टेनियस नहीं है, प्रोडक्ट्स आपके बहुत कम बन रहे हैं, प्रॉपर रिएक्शन हो ही नहीं रही है। लेकिन जब हम एक्सोथर्मिक रिएक्शन की बात करते हैं, एक्सोथर्मिक रिएक्शन के अंदर डेल्टा एच की वैल्यू नेगेटिव है and this is also large enough to dominate T delta S. Standard states में बात करेंगे तो यहाँ पर भी मेरे पास इक्वेशन है delta G naught is equals to delta H naught minus T delta S naught, बिल्कुल करेक्ट। अगर इसकी वैल्यू नेगेटिव है और बड़ी है टी डेल्टा एस नॉट से, दैट मीन्स मेरे पास ओवरऑल वैल्यू जो डेल्टा जी नॉट की आएगी वुड बी नेगेटिव। अगर मेरे पास ओवरऑल वैल्यू नेगेटिव आ रही है, this means that minus two point three nought three R T log K की वैल्यू भी मेरी क्या कैसी आनी चाहिए, नेगेटिव। और ये नेगेटिव तभी आएगी जब अब आपकी जो ये लॉग के की वैल्यू है ये आए पॉजिटिव। और ये पॉजिटिव कब होगी, जब आपकी के की वैल्यू इज ग्रेटर देन वन। और जब के की वैल्यू ग्रेटर देन वन होती है, हमने तब पढ़ा था तो क्या बताया था कि अगर के की वैल्यू हाई होगी तो products will be more than reactants, यानी यहाँ पर आपके पास प्रोडक्ट्स ज़्यादा बन रहे हैं। तो आपको ध्यान रखना है कि आप किस कंडीशन में कैसी बात कर रहे हो, रिएक्टेंट्स हमारे पास कब ज़्यादा होंगे कब कम होंगे। आपको अगर कोई ऐसा थ्योरेटिकल क्वेश्चन आता है तो आप उसको रिलेट करके एक्सप्लेन कर सकते हो यहाँ पर इस रिलेशन को यूज़ करके।
देखो, हमने यहाँ पर एंडोथर्मिक और एक्सोथर्मिक रिएक्शंस को स्टडी करा। अब यहाँ आप सोच रहे होगे कि मेरे पास डेल्टा जी की वैल्यू तो डेल्टा एच और डेल्टा एस यानी गिब्स फ्री एनर्जी, एंथैल्पी और एंट्रोपी दोनों पर डिपेंड करती है, लेकिन यहाँ हमने सिर्फ एंथैल्पी का केस कंसिडर करा। एंथैल्पी का केस इस वजह से कंसिडर करा क्योंकि ये रिएक्शन जो हम कंसिडर कर रहे हैं यहाँ पर, ये स्ट्रांगली एंडोथर्मिक है। सिमिलरली यहाँ पर स्ट्रांगली एक्सोथर्मिक रिएक्शंस है। स्ट्रांगली एंडो और स्ट्रांगली एक्सोथर्मिक रिएक्शंस का क्या मतलब है? उसका मतलब है कि आपके पास जो चेंज इन एंथैल्पी की वैल्यू आ रही है वो बहुत बहुत बड़ी है as compare to entropy change, जिस वजह से आपका जो एंथैल्पी का चेंज है वो एंट्रोपी के चेंज के ऊपर डोमिनेट कर जाता है। तो यहाँ पर हमारे पास जो गिब्स फ्री एनर्जी का चेंज है वो एंट्रोपी के अकॉर्डिंग आ रहा है हमारे पास गिब्स फ्री एनर्जी का चेंज। लेकिन हम फर्दर जो हम आगे स्टडी करेंगे उसमें हम देखेंगे कि रिएक्शन एंट्रोपी और एंथैल्पी दोनों पर ही डिपेंड करेगी, यानी दोनों फैक्टर्स हमारे इक्वली पार्टिसिपेट करेंगे गिब्स फ्री एनर्जी का चेंज कैलकुलेट करने के लिए। अब वो देखते हैं कि वो कैसे डिपेंड करती है।
अब आपके पास एनसीईआरटी में एक टेबल गिवन है जिसमें डेल्टा एच और डेल्टा एस नॉट की अलग-अलग कंडीशंस गिवन है और उसके बेसिस पर बताया कि रिएक्शन स्पॉन्टेनियस होगी या नॉन स्पॉन्टेनियस होगी। तो हम भी उन कंडीशंस को स्टडी करते हैं। हमें इसके लिए हमारी इक्वेशन पता होनी चाहिए, delta G naught is equals to delta H naught minus T delta S naught. ये हमारी इक्वेशन है। इस इक्वेशन के अंदर हम अलग-अलग कंडीशंस पुट करेंगे, उस कंडीशन के बेसिस पर हम बताएंगे डेल्टा जी की वैल्यू कैसी आ रही है, पॉजिटिव आ रही है, नेगेटिव आ रही है, क्या आ रही है। और उन कंडीशंस को फिर देखने के बाद, डेल्टा जी की वैल्यू को देखने के बाद हम बताएंगे रिएक्शन स्पॉन्टेनियस है या नॉन स्पॉन्टेनियस है। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं एक्सोथर्मिक रिएक्शंस के केस से। एक्सोथर्मिक रिएक्शंस का मतलब है कि डेल्टा एच की वैल्यू कैसी है मेरी, नेगेटिव। डेल्टा एच की वैल्यू नेगेटिव है, एंट्रोपी ऑफ सिस्टम मैंने ले लिया पॉजिटिव, यानी मेरे पास पहली कंडीशन क्या है कि डेल्टा एच की वैल्यू नेगेटिव, डेल्टा एस की वैल्यू पॉजिटिव। अगर इसकी वैल्यू नेगेटिव है और इसकी वैल्यू पॉजिटिव है, यहाँ तो ओवरऑल क्या हो जाएगा, माइनस प्लस नेगेटिव ही हो जाएगी हमारी ओवरऑल टर्म। तो नेगेटिव नेगेटिव क्या आएगा आपका overall resultant, negative. That means delta G की वैल्यू क्या आ रही है, नेगेटिव। तो इसका मतलब है कि आपकी रिएक्शन किसी भी टेम्परेचर पर स्पॉन्टेनियस बोली जाएगी, spontaneous at all temperatures. Reaction is spontaneous at all temperatures in first case, क्योंकि यहाँ पर हमारा कोई भी टेम्परेचर हो, नेगेटिव पॉजिटिव मिला के नेगेटिव बनेगा, ओवरऑल मेरे पास एक नेगेटिव टर्म आएगी। सेकंड हमने कंडीशन देखी कि अगर मेरे पास डेल्टा एच की वैल्यू नेगेटिव है और डेल्टा एस की वैल्यू भी नेगेटिव है, अब आपके पास ये वैल्यू भी कैसी है, नेगेटिव है, तो ये तो मेरे पास नेगेटिव ही थी, नेगेटिव नेगेटिव, लेकिन आगे भी तो एक नेगेटिव टर्म आ रही है, तो यहाँ अब आपको ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि नेगेटिव नेगेटिव बना के ओवरऑल आप आपको एक पॉजिटिव टर्म दे देंगे।
यहाँ पर आपके टेम्परेचर को रोल आएगा, यहाँ पे टेम्परेचर का रोल आएगा। टेम्परेचर का क्या रोल आएगा? अगर आपके टेम्परेचर की वैल्यू लो हुई, अगर टेम्परेचर की वैल्यू लो है that means T delta S की वैल्यू भी लो है, और वहीं पर अगर आपके टेम्परेचर की वैल्यू हाई है that means T delta S की वैल्यू भी हाई है। अगर टी डेल्टा एस वैल्यू लो है दैट मीन्स वो डेल्टा एच से कम है, और अगर टेम्परेचर हाई है टू और इतना हाई है कि आप उसको डेल्टा एच से ज़्यादा बना सकते हो, तो उस टाइम पर ये टी डेल्टा एस की वैल्यू ज़्यादा हो जाएगी डेल्टा एच से। यहाँ पर क्या है, डेल्टा एच की वैल्यू ज़्यादा है और यहाँ पर डेल्टा एच की वैल्यू कम है। डेल्टा एच हमारे पास नेगेटिव है और ये ओवरऑल मेरे पास पॉजिटिव बन रहा है, क्योंकि नेगेटिव नेगेटिव क्या बना रहा है, पॉजिटिव। यहाँ पर भी नेगेटिव और यहाँ पॉजिटिव। दैट मीन्स इस केस में तो मेरे पास डेल्टा जी की वैल्यू पॉजिटिव आएगी और इस केस में आपके पास डेल्टा जी की वैल्यू नेगेटिव आएगी, यानी यहाँ पर आप आपके दो केसेस बन जाएंगे। तो आपके नेगेटिव नेगेटिव के लिए आपके दो केसेस बनते हैं, यानी आपका रिजल्टेंट पॉजिटिव भी आ सकता है और नेगेटिव भी आ सकता है, डिपेंडिंग अपॉन द टेम्परेचर। अब टेम्परेचर कैसा होगा, अगर मेरे पास पॉजिटिव वैल्यू आ रही है दैट मीन्स यहाँ पर टेम्परेचर कैसा है, हाई टेम्परेचर, और हाई टेम्परेचर का मतलब है नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन। और यहाँ पर अगर नेगेटिव है, नेगेटिव का क्या मतलब है, लो टेम्परेचर की बात कर रहे हो आप, और लो टेम्परेचर का मतलब है स्पॉन्टेनियस रिएक्शन। तो आपको दोनों कंडीशन समझ में आई। अब हमारे पास नेक्स्ट कंडीशन आती है जब हमारे पास पॉजिटिव हो डेल्टा एच की वैल्यू और पॉजिटिव हो डेल्टा एस की वैल्यू, यानी अब आपके पास डेल्टा एच और डेल्टा एस दोनों ही वैल्यूज पॉजिटिव हैं, ये भी पॉजिटिव है और ये भी पॉजिटिव है। ये तो ओवरऑल आपकी नेगेटिव बन जाएगी क्योंकि नेगेटिव पॉजिटिव आपका ओवरऑल रिजल्टेंट क्या आएगा, नेगेटिव। तो अब यहाँ पर भी मेरी दो कंडीशंस आ सकती हैं। दो कंडीशंस कैसे होंगी, अगर मेरे पास यहाँ टेम्परेचर ज़्यादा हुआ that means T delta S की वैल्यू ज़्यादा होगी, और टी डेल्टा एस की वैल्यू ज़्यादा होने का मतलब है कि वो डेल्टा एच से बड़ी होगी, और यहाँ ओवरऑल नेगेटिव है तो यहाँ से मेरे पास डेल्टा जी की ओवरऑल वैल्यू कैसी आएगी, नेगेटिव। लेकिन अगर टी की वैल्यू कम हुई तो उसका मतलब है टी डेल्टा एस की वैल्यू भी कम है और उसकी वैल्यू डेल्टा एच से कम है, और यहाँ पर मेरे पास टी डेल्टा एस नेगेटिव था हमने देखा, और डेल्टा एच हमने पॉजिटिव लिया हुआ है, कंडीशन हमारी यही है। तो ओवरऑल मेरे पास डेल्टा जी की वैल्यू कैसी आ रही है, पॉजिटिव। दैट मीन्स इसकी भी मेरे पास दो कंडीशंस बन रही हैं, एक बार मेरे पास नेगेटिव वैल्यू आ रही है, एक बार मेरे पास पॉजिटिव वैल्यू आ रही है। नेगेटिव वैल्यू कब आ रही है आपकी, हाई टेम्परेचर के केस पे, यानी हाई टेम्परेचर होगा तभी रिएक्शन स्पॉन्टेनियस होगी। अगर आपने पॉजिटिव वैल्यू रिजल्टेंट आया है दैट मीन्स आप लो टेम्परेचर की बात कर रहे हो, तो लो टेम्परेचर के केस में आपके पास रिएक्शन कैसी होगी, नॉन स्पॉन्टेनियस।
अब नेक्स्ट हमारे पास कंडीशन क्या आती है, नेक्स्ट कंडीशन आती है आपके पास कि अगर आपके पास डेल्टा एच की वैल्यू पॉजिटिव है और डेल्टा एस की वैल्यू नेगेटिव है, यानी अब आपकी ये वैल्यू तो पॉजिटिव हो गई और ये वैल्यू आपकी नेगेटिव है, ये तो ओवरऑल कैसी हो गई, नेगेटिव। तो यहाँ पर अब आपके पास ये पॉजिटिव, ये ओवरऑल नेगेटिव। अब इस केस में आपके पास क्या वैल्यू बनेगी, ये आप कोई भी टेम्परेचर लेके आओ, सॉरी यहाँ पर आप नेगेटिव है तो नेगेटिव नेगेटिव ओवरऑल क्या बनेगा, पॉजिटिव। अब यहाँ पर मेरे पास क्या वैल्यू आई, क्या हुआ, दोनों पॉजिटिव हैं, कोई भी टेम्परेचर लेके आओ, चाहे आप कम टेम्परेचर लेके आओ चाहे आप हाई टेम्परेचर लाओ, हमेशा रिजल्टेंट क्या आएगा, पॉजिटिव, क्योंकि ये भी पॉजिटिव है ये भी पॉजिटिव है ओवरऑल, तो मेरे पास रिजल्टेंट पॉजिटिव आएगा। That means reaction is non spontaneous at all temperatures, यानी हर एक टेम्परेचर पर आपकी रिएक्शन नॉन स्पॉन्टेनियस है। तो आपको यहाँ दो मोस्ट इंपॉर्टेंट केसेस का ध्यान रखना है, spontaneous reaction at all temperatures and non spontaneous reaction at all temperatures, इनकी क्या कंडीशंस है, ताकि अगर आपको कोई ऐसा ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आए जिसमें आपको यहाँ पर कैलकुलेशन ना करनी पड़े, साइन देख के आप सीधा बता सकते हो कि हाँ अगर मेरे पास negative positive delta H delta S है तो कोई भी टेम्परेचर हो, I am not going to calculate it, मेरे पास रिएक्शन स्पॉन्टेनियस ही होगी। इस तरीके के क्वेश्चंस जो आपके ये जो हमारे रिलेशंस है ना, ये ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस में आपको हेल्प करेंगे। तो हमने ये देख लिया कि हमारे पास किन कंडीशंस पर रिएक्शन स्पॉन्टेनियस होगी या नॉन स्पॉन्टेनियस होगी। तो आज के लेक्चर के बेसिस पर हमारे एनसीईआरटी में कुछ प्रॉब्लम्स गिवन है, तो चलो देखते हैं वो प्रॉब्लम्स क्या है। सो प्रॉब्लम नंबर 5.12 में क्या पूछा है हमसे, calculate delta G naught for reaction for conversion of oxygen to ozone. ये मेरी रिएक्शन दे रखी है ऑक्सीजन से ओजोन की कन्वर्जन 298 केल्विन टेम्परेचर पर। If KP for the conversion is 2.47 into ten raised to power minus 29। अब यहाँ केपी देख के कंफ्यूज मत होना, केपी और कुछ नहीं है, equilibrium कांस्टेंट ही है, बस यहाँ केपी का मतलब है एट कांस्टेंट प्रेशर की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास equilibrium कांस्टेंट है, तो इसका मतलब है कि क्वेश्चन में आपसे गिब्स फ्री एनर्जी पूछा है और equilibrium कांस्टेंट गिवन है, तो equilibrium कांस्टेंट और गिब्स फ्री एनर्जी का रिलेशन यूज करना पड़ेगा, और वो रिलेशन हमने अभी देखा था, delta G naught is equals to minus two point three naught three R T log K, जिसमें हमारे पास टी की वैल्यू दे रखी है हमें two point two ninety eight kelvin और के की वैल्यू हमें दे रखी है two point four seven into ten raise to power minus twenty nine. अब हमारे पास वैल्यू कौन सी बची, आर की वैल्यू। अब आर की वैल्यूज हमारे पास दो थी, 8.314 या फिर 0.802। अब इन दोनों वैल्यूज में से कोई एक वैल्यू आएगी, वो हम कह रहे थे डिपेंडिंग अपॉन द यूनिट्स। या हम गिब्स फ्री एनर्जी की बात करें, एनर्जी वर्ड आते ही हम जूल्स में बात करने लग जाते हैं, तो आर की वैल्यू भी हम वो एनर्जी वाली लेंगे। क्या वैल्यू है हमारी, 8.314 जूल्स पर केल्विन पर मोल।
बस अब इन वैल्यूज को यूज करके हमें क्या कैलकुलेट करना है, delta G naught for reaction. तो delta G naught for reaction आपकी क्या आएगी, minus two point three naught three into eight point three one four multiply two ninety eight into log of two point four seven into ten raise to power minus twenty nine. अब जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपके पास वैल्यू आएगी one six three zero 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 joules per mole. और इसको आप जब किलो जूल्स में कन्वर्ट करोगे तो आप इसको थाउजेंड से डिवाइड करोगे तो आपके पास वैल्यू आएगी one sixty three kilo joules per mole. तो ये था हमारा प्रॉब्लम नंबर 5.12। अब नेक्स्ट प्रॉब्लम में देखते हैं क्या पूछा है। प्रॉब्लम नंबर 5.13 में क्या पूछा है हमसे, find out the value of equilibrium constant. यानी अब यहाँ पर आपको equilibrium कांस्टेंट का मतलब है के की वैल्यू कैलकुलेट करनी है फॉर द फॉलोइंग रिएक्शन। ये आपकी रिएक्शन है जो रिएक्शन 298 केल्विन पर हो रही है और आपको delta G naught for reaction यानी standard enthalpy for reaction, standard standard Gibbs free energy for reaction is minus thirteen point six kilo joules per mole. तो इसका मतलब है यहाँ पर भी हमें गिब्स फ्री एनर्जी और हमारे equilibrium कांस्टेंट के बीच में रिलेशन को यूज करना है। वो रिलेशन क्या था हमारा, delta G naught is equals to minus two point three naught three R T log K. अब यहाँ से तो हम यहाँ वैल्यूज डाल के डेल्टा जी की वैल्यू निकाल रहे थे, लेकिन अगर मुझे के की वैल्यू कैलकुलेट करनी है तो कैसे आएगी, log K is equals to minus delta G naught divided by two point three naught three R T. यहाँ पर मुझे डेल्टा जी की वैल्यू गिवन है, टेम्परेचर हमारे पास है 298 केल्विन, आर की वैल्यू हम एनर्जी की फॉर्म में लेंगे 8.314 जूल्स पर केल्विन पर मोल। तो बस इन वैल्यूज को यूज करके हम लॉग के की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे। तो लॉग के की वैल्यू आपकी क्या आएगी, माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स। अब यहाँ याद रखना कि यहाँ हम जूल्स में बात कर रहे हैं और यहाँ हमारे पास किलो जूल्स में वैल्यू है, तो आपको किलो जूल्स को जूल्स में कन्वर्ट करना पड़ेगा और किलो जूल्स को जूल्स में कन्वर्ट करने के लिए आप क्या करते हो, थाउजेंड से मल्टीप्लाई करते हो। तो यहाँ पर आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा थाउजेंड से, divided by two point three naught three into eight point three one four into two ninety eight. तो यहाँ से आपके पास लॉग के की वैल्यू आएगी। तो लॉग के की आपकी क्या वैल्यू आती है, लॉग के की वैल्यू आती है आपके पास 2.38। अब आप सोच रहे होगे कि वैल्यू तो हमें के की कैलकुलेट करनी है, लेकिन यहाँ तो हमने लॉग के को कैलकुलेट करा है। तो जब भी हमारे पास इस तरीके से कुछ हो कि log x is equals to something like y, तो x की वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए बोला हो तो आप कैसे कैलकुलेट करोगे, x is equals to anti log of y। अब यहाँ आप कंफ्यूज मत होना कि हमें लॉग निकालना भी आना चाहिए, एंटी लॉग निकालना भी आना चाहिए, उन सब की वैल्यूज आपको आपके क्वेश्चन पेपर में गिवन होंगी। तो यहाँ इसका मतलब है k is equals to N T log of 2.38। तो के की वैल्यू आपके पास क्या आएगी, N T log of 2.38 की वैल्यू होती है हमारे पास 2.4 into ten raise to power two. तो हमारे पास के की वैल्यू आएगी 2.4 into ten raise to power two. अब के हमारा यूनिटलेस होता है क्योंकि कंसंट्रेशन को कंसंट्रेशन से डिवाइड कर देना तो ओवरऑल यूनिट्स कैंसिल हो जाती है। तो ये हमारे पास equilibrium कांस्टेंट की वैल्यू आ गई। So this was your question number 5.13। अब हमारे पास नेक्स्ट प्रॉब्लम है 5.14। चलो उसमें देखते हैं क्या पूछा है। प्रॉब्लम नंबर 5.14 में क्या पूछा हमसे, at 60 degree Celsius dinitrogen tetroxide, dinitrogen tetroxide का हमारा फॉर्मूला क्या होता है, N2O4, is 50% dissociated. Dissociation हो रही है इसकी, डिसोसिएशन होने का मतलब है आपको N2O4 की डिसोसिएशन की रिएक्शन लिखनी है। तो N2O4 और हमें equilibrium रिएक्शन लिखनी है क्योंकि हम यहाँ गिब्स फ्री एनर्जी equilibrium की बात कर रहे हैं। N2O4 आपका डिसोशिएट होता है NO2 में, और जब आप इसको बैलेंस करोगे तो आपके पास 2NO2 डिसोशिएट होंगे। Calculate the standard free energy change at this temperature and at 1 atmospheric pressure. अब यहाँ पर आपके पास क्या है, 50% डिसोसिएशन हो रही है। 50% डिसोसिएशन होने का क्या मतलब है, देखो लेट से हम कंसिडर कर लेते हैं कि मेरे पास इनिशियली इसकी 1 कंसंट्रेशन थी। अगर ये 1 था तो ये 0 था क्योंकि तब तक तो डिसोसिएशन स्टार्ट नहीं हुई थी। लेकिन जब ये 50% डिसोशिएट हो गया, 50% ऑफ 1 का क्या मतलब है, 0.5, यानी 0.5 डिसोशिएट हुआ है तो 0.5 रिड्यूस हो गया। अगर 1 मोल के लिए 0.5 डिसोशिएट हुआ है तो 2 मोल के लिए कितना बनेगा? अगर आप जैसे 1 मोल की बात करते हो तो 1 मोल के लिए मेरे पास 0.5 डिसोसिएशन हुई है, तो वहीं पर जब हम 2 मोल की बात करेंगे तो मेरे पास क्या वैल्यू आएगी, 2 इंटू पॉइंट फाइव। तो यहाँ पर मेरे पास फॉर्मेशन होगी 2 into point five, that is equal to 1। तो मेरे पास अब मेरे पास ओवरऑल कंसंट्रेशन क्या बच गई, हम अगर इसको कंसिडर करें 50% डिसोसिएशन को अपनी equilibrium स्टेज के, तो यहाँ पर एट equilibrium आप यहाँ इनके अंदर मोल्स निकालोगे, ओवरऑल आपके पास मोल्स कितने आएंगे, यहाँ से आपके पास आएंगे 0.5 मोल्स और यहाँ पर आपके पास बनेंगे 1 मोल। यानी इनिशियली आपके पास 1 मोल N2O4 था, 0 मोल्स NO2 थे। 50% डिसोसिएशन हुई, 0.5 मोल्स रिड्यूस हो गए, 0.5 मोल्स रिड्यूस होने के बाद आपके पास बने 0.5 मोल्स इसके बच गए। और यहाँ 1 मोल के लिए अगर 0.5 मोल्स रिड्यूस हुए हैं तो 2 मोल्स के लिए कितने बनेंगे, 1 मोल। तो आपके पास N two O, N O two के आपके पास कितनी मोल्स बने, 1 मोल। तो यहाँ पर हमें स्पेसिफाई करा गया है 1 एटमॉस्फेयर। अगर एटमॉस्फेरिक कंडीशंस आपको स्पेसिफाई करी गई हैं, दैट मीन्स अब यहाँ पर आप के पी की वैल्यू, के पी की बात करोगे, यानी कि equilibrium constant at constant pressure. क्योंकि आपको स्टैंडर्ड फ्री एनर्जी कैलकुलेट करना है तो आपको के पी की वैल्यू पता होनी चाहिए, क्योंकि हमारे पास delta G naught is equals to minus two point three nought three R T log K है ना, और यहाँ पर अब के हम कौन सा यूज करेंगे, के पी। तो के पी की वैल्यू हमें पता होनी चाहिए। के पी कैलकुलेट करने के लिए अब हम क्या करेंगे, के पी के लिए हम क्या करते हैं, पार्शियल प्रेशर, यहाँ हम थोड़ा सा equilibrium को यूज़ करेंगे, थोड़ा कंफ्यूजन आप इतना क्रिएट मत करना, जो कुछ भी आपकी कंफ्यूजन है ना वो नेक्स्ट चैप्टर में क्लियर हो जाएगी। बस ध्यान रखो कि अगर जब आपको के और के सी बोला हो तो कंसंट्रेशन यूज़ करते हैं हम प्रोडक्ट्स और रिएक्टेंट्स की, जब आपको के पी बोला हो तब हम पार्शियल प्रेशर यूज़ करते हैं। Partial pressure of products divided by partial pressure of reactants. अब पार्शियल प्रेशर कैसे कैलकुलेट करेंगे? पार्शियल प्रेशर जिसको हम स्मॉल पी से रिप्रेजेंट करते हैं, ये हम कैलकुलेट करते हैं मोल फ्रैक्शन, जिसको हम इससे रिप्रेजेंट करेंगे, इनटू टोटल प्रेशर। अब मोल फ्रैक्शन हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? जैसे फॉर एग्जांपल आपके पास दो कंपोनेंट्स हैं ए एंड बी एक बॉक्स के अंदर, और आपको मोल फ्रैक्शन ऑफ ए बताना है, तो मोल फ्रैक्शन ऑफ ए आप कैसे बताओगे? Moles of A by moles of A plus moles of B, यानी टोटल मोल्स। यानी अब यहाँ पर आप क्या बता रहे हो? Moles of A by total moles. ये आपकी देगी, ये आपको, ये इक्वेशन आपको बताएगा मोल फ्रैक्शन ऑफ ए। तो यहाँ पर हमें NO2 और N2O4 दोनों के पार्शियल प्रेशर्स को कैलकुलेट करना है, उसके लिए मुझे मोल फ्रैक्शन पता होनी चाहिए। तो यहाँ पर हम सबसे पहले कैलकुलेट करेंगे mole fraction of NO2। Mole fraction of NO2 क्या आएगी आपकी? मोल फ्रैक्शन ऑफ NO2 आएगी moles by total moles. NO2 के मोल्स कितने हैं? 1, और टोटल मोल्स कितने हैं आपके पास? 1 प्लस पॉइंट फाइव। तो हमारे पास इसकी मोल फ्रैक्शन आएगी 1 बाय वन पॉइंट फाइव। और जब हम मोल फ्रैक्शन ऑफ N2O4 की बात करते हैं तो वो क्या होगी? 0.5, क्योंकि मोल्स हमारे N2O4 के क्या equilibrium पे 0.5 divided by total moles that is 1.5। तो ये तो हमारी मोल फ्रैक्शन आ गई। और इस मोल फ्रैक्शन को हम फर्दर किससे मल्टीप्लाई करेंगे? टोटल प्रेशर से, तभी हमारे पास पार्शियल प्रेशर आएगा। So partial pressure of NO2 is equals to 1 by 1.5 into total pressure कितना है आपके पास? 1 एटमॉस्फेयर इंटू 1। सो ये आपकी वैल्यू आएगी 1 by 1.5 and partial pressure of N2O4 वो आपकी कितनी आएगी? 0.5 बाय 1.5 इंटू 1। तो ये वैल्यू आ रही है आपके पास 0.5 बाय 1.5। ये आपके पास पार्शियल प्रेशर ऑफ कितना आया? N O, N two O four का। अब इन दोनों को यूज करके आप क्या कैलकुलेट करोगे? केपी कैलकुलेट करोगे, क्योंकि केपी में क्या आपके पास पार्शियल प्रेशर्स आपको कैलकुलेट करने हैं। अब यहाँ पर आप ध्यान रखो, जब हम यहाँ पर बात करते हैं ना प्रोडक्ट्स और रिएक्टेंट्स के लिए, अगर आपके पास प्रोडक्ट्स और रिएक्टेंट्स के कुछ कॉफिशिएंट्स भी हैं, जैसे अब यहाँ पर कॉफिशिएंट है, तो वो कॉफिशिएंट आपके इस तरीके से पावर में जाते हैं।
जैसे यहाँ जो एन और एम मैंने पुट करे हैं, एन हमारा कॉफिशिएंट ऑफ प्रोडक्ट है और एम हमारा कॉफिशिएंट ऑफ रिएक्टेंट्स है। जैसे हमारे पास यहाँ पर 2 है ना, तो जब आप यहाँ के पी की वैल्यू कैलकुलेट करोगे ना, तो पार्शियल प्रेशर ऑफ NO2 का स्क्वायर, क्योंकि मेरे पास कॉफिशिएंट क्या है 2, divided by partial pressure of N2O4 की पावर 1, क्योंकि मेरे पास कॉफिशिएंट क्या है 1। तो इसका मतलब है कि क्या होगा, पार्शियल प्रेशर ऑफ NO2 का square by partial pressure of N2O4, ये हमारे पास केपी की वैल्यू आएगी। तो हमारी केपी की वैल्यू क्या आएगी, Kp is equals to partial pressure of NO2 का square by partial pressure of N2O4, ये हम देख रहे थे। और पार्शियल प्रेशर ऑफ NO2 हमने कितना कैलकुलेट करा था, 1 बाय 1.5, और N2O4 0.5 बाय 1.5। तो हमारे पास केपी की वैल्यू क्या आएगी, 1 बाय 1.5 का square divided by N2O4 0.5 by 1.5। तो ये मेरे पास वैल्यू आएगी 1.5 by 1.5 into 1.5 into 0.5। तो यहाँ से मेरे पास केपी कैलकुलेट होके, यानी ओवरऑल मेरे पास आएगी 1.33, ये वैल्यू आ रही है मेरे पास केपी की। अब हमें क्या करना है, इस केपी को यूज़ करके डेल्टा जी कैलकुलेट करना है। और डेल्टा जी के साथ रिलेशन क्या था, minus two point three naught three R T log K P. तो बस यहाँ टेम्परेचर की वैल्यू क्या थी हमारी, 60 डिग्री सेल्सियस। इसको कन्वर्ट करेंगे हम केल्विन में, तो 60 डिग्री सेल्सियस को जब आप केल्विन में कन्वर्ट करते हो तो 273 ऐड करते हो, तो आपके पास वैल्यू आएगी 333 केल्विन। आर की वैल्यू आपके पास 8.314 joules per kelvin per mole. तो यहाँ से आप डेल्टा जी की वैल्यू निकाल सकते हो, वो आएगी आपके पास minus two point three naught three into eight point three one four into three three three, हमारे पास टेम्परेचर 333 मल्टीप्लाई लॉग 1.33, क्योंकि हमने केपी की वैल्यू यही कैलकुलेट करी है। तो ये जब आप कैलकुलेट करोगे, इससे आपके पास डेल्टा जी ऑफ रिएक्शन आएगा, वो आएगा आपके पास minus seven six three point eight kilo joules per mole. यानी अब आप इसको ओवरऑल 1000 से भी डिवाइड कर दोगे ना, तो उसके बाद आपके पास किलो जूल्स में वैल्यू आएगी। तो ये आपके पास वैल्यू आती है delta G of reaction. So इसी के साथ हमारा thermodynamics चैप्टर कंप्लीट होता है। Thermodynamics में हमने क्या-क्या स्टडी करा, thermodynamics हमने शुरू कैसे करा था, हमने सबसे पहले thermodynamics की इंट्रोडक्शन देखी थी, फिर हम थर्मोडायनामिक टर्म्स के बारे में पढ़ा था, हमने देखा था कि सिस्टम क्या होता है, सराउंडिंग क्या होता है, यूनिवर्स क्या होता है, हमने टाइप ऑफ सिस्टम देखे थे, फिर हमने बाउंड्री स्टडी करी थी, उसके बाद हम धीरे धीरे internal energy, enthalpy, work, heat, इन सबको स्टडी करते आ रहे थे और फिर हम लोग धीरे धीरे इन सबको स्टडी करते करते पहुंचे किस चीज़ पर, अपने प्रोसेसेस पर, कि अगर हमारे पास अलग अलग टाइप के प्रोसेस होंगे, आइसोथर्मल, एडियाबैटिक, आइसोकोरिक, आइसोबैरिक, उन सब प्रोसेस में क्या क्या कंडीशंस होती हैं। फिर उसके बाद हम अपने फॉरवर्ड आए एंथैल्पी को लेकर। हमने एंथैल्पी को अलग अलग फॉर्म्स में स्टडी करा, स्टैंडर्ड एंथैल्पी हमने स्टडी करी, अलग अलग रिएक्शंस के लिए हमने एंथैल्पी स्टडी करी, फेज ट्रांसफॉर्मेशंस में हमने एंथैल्पी को स्टडी करा, हमने एंट्रोपी और एंथैल्पी को एक्सपेरिमेंटली मेजर करना सीखा और उसके बाद फिर हम फर्दर कंटिन्यू करते आए अपने बॉन्ड एंथैल्पीज पर, जहां हमने देखा कि हम जब एंथैल्पी कैलकुलेट करते हैं रिएक्शन की तब तो हम प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट्स करते हैं, लेकिन अगर वहीं हमें बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी गिवन होगी तब हम रिएक्टेंट्स माइनस प्रोडक्ट्स करेंगे। उसके भी हमने कैलकुलेशंस, हमने उसके लिए भी कुछ क्वेश्चन सॉल्व करके देखे। फिर हम धीरे धीरे जब हमने ये सारा प्रोसेस कंप्लीट कर लिया, फिर हम आए अपने स्पॉन्टेनिटी के क्राइटेरिया के ऊपर कि अब हमने ये सब तो पढ़ लिया कि रिएक्शंस हो रही हैं, पर वो रिएक्शंस एक्चुअल में होंगी या नहीं होंगी वो भी तो पता करना था ना। उनको पता करने के लिए हमने एनर्जी से शुरू करा और एंट्रोपी से होते हुए हम गिब्स फ्री एनर्जी तक आए। फिर हमने गिब्स फ्री एनर्जी को हमने स्पॉन्टेनिटी के बेसिस पर देख लिया कि अगर नेगेटिव होगी तो रिएक्शन स्पॉन्टेनियस होगी, पॉजिटिव होगी तो रिएक्शन नॉन स्पॉन्टेनियस होगी। फिर हमने सोचा कि अगर हम इसको equilibrium पर चेक करें, गिब्स फ्री एनर्जी को equilibrium से रिलेट करें, तो इसका मतलब है equilibrium पे हमें equilibrium कांस्टेंट को यूज़ करना पड़ेगा। वो हमें पता है कि हम फर्दर स्टडी करेंगे उसको, लेकिन अभी हम उसको सिर्फ हल्का यूज़ कर रहे हैं। तो हमने गिब्स फ्री एनर्जी और equilibrium कांस्टेंट में भी रिलेशन देखा और उसके बेसिस पर हमने कुछ क्वेश्चंस भी सॉल्व करे। तो यहाँ पर आपका thermodynamics चैप्टर कंप्लीट होता है। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। आई होप आपको ये चैप्टर क्लियर हुआ होगा, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। Thank you.